फ्रेंड्स, आज हम क्लास दस की हिंदी का एक अगला टॉपिक छंद को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स, छंद से हर साल आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल बनते हैं। फ्रेंड्स, आपको छंद को यहाँ पे कंप्लीट थ्योरी बताएंगे, फिर इसके साथ में फ्रेंड्स आपको बताएंगे कि छंद में कहाँ से किस पॉइंट से आपके बहुविकल्पी प्रश्न और लॉन्ग क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आते हैं। फ्रेंड्स, इसके साथ में आपको वीडियो के अंत में कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट छंद से संबंधित बहुविकल्पी प्रश्न भी कराएंगे, तो आप वीडियो को अंत तक देखें जिससे आप छंद से बनने वाले प्रश्न को आप अच्छी प्रकार से समझ सकें। फ्रेंड्स, आप एक इसका एक प्रॉपर नोट्स बना लें जिससे आपको इस प्रश्न का रिवीजन करने में आसानी हो। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे है छंद। पहले यहाँ छंद के बारे में पढ़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स, छंद क्या है आपका। देखिए, छंद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है फ्रेंड्स। छंद का शाब्दिक अर्थ होता है बंधन। ये आपके बहुविकल्पी बहुविकल्पी में आपका प्रश्न बनता रहता है, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो आप इसको याद रखिएगा कि छंद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, बंधन होता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बताते हैं आपको कि जब वर्णों की संख्या, क्रम, मात्रा, गणना, तुक तथा यति, गति आदि नियमों को ध्यान में रखकर शब्द योजना की जाती है तो उसे क्या कहते हैं फ्रेंड्स, छंद कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए छंद में क्या होता है कि छंद एक प्रकार का क्या है, छंद का शाब्दिक अर्थ होता है बंधन। और छंद की जो परिभाषा है फ्रेंड्स कि जब वर्णों की जो संख्या है, क्रम और मात्रा, गणना और तुक तथा यति और गति आदि नियमों को ध्यान में रखकर शब्द की योजना बनाया जाता है तो उसे ही क्या कहते हैं फ्रेंड्स, छंद कहते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ छंद से संबंधित लिखिएगा आप, यह भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। देखिए क्या है फ्रेंड्स कि छंद का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पे मिलता है, तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि छंद का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी वीडियो हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अब यहाँ पढ़ते हैं फ्रेंड्स छंद के अंग, ठीक है। पहले छंद के जितने भी अंग हैं उसके बारे में समझते हैं, फिर आपको बताएंगे कि कहाँ से किस पॉइंट से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बनते रहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है कि छंद के अंग निम्नलिखित है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, अंग है, ठीक है, ये अंक ना होके अंग है। तो देखिए फ्रेंड्स, छंद के निम्नलिखित अंग है। अब चलिए इसको पढ़ते हैं और देखते हैं कि छंद के कौन कौन से अंग हैं।
फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पहला आता है चरण, यानी छंद के अंग में पहला क्या आता है आपका चरण। यहाँ छंद के चार चरण होते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे छंद के चार चरण होते हैं तो कौन कौन सा होता है? देखिए पहले और तीसरे चरण में जो होता है फ्रेंड्स उसे क्या कहते हैं? विषम चरण कहते हैं। पहला और तीसरा चरण क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? विषम चरण कहा जाता है। फ्रेंड्स जब आपको सोरठा और रोला बताएंगे तो वहाँ पे इसको आपको अच्छी प्रकार से एकदम समझाएंगे, बस आप वीडियो अंत तक जरूर देखें, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स दूसरा क्या है कि दूसरे और चौथे चरण को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? तो समचरण कहते हैं, ठीक है। अब फ्रेंड्स आगे देखते हैं, आ, अगला पॉइंट है कि मात्रा और वर्ण क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स वर्ण दो प्रकार के होते हैं। अब देखिए कौन कौन सा होता है। पहला होता है ह्रस्व स्वर और दूसरा होता है दीर्घ स्वर। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो ह्रस्व स्वर होता है उसके अंतर्गत आते हैं अ, छोटी, छोटाऊ और री। और देखिए फ्रेंड्स जो ह्रस्व स्वर जो होता है उसके लिए छंद में जो एक चिन्ह प्रयोग करते हैं एक खड़ा पाई होता है, इस तरह खड़ा पाई होगा छोटे ह्रस्व स्वर के लिए, ठीक है। अब देखिए दीर्घ स्वर के लिए क्या होता है, दीर्घ स्वर में कौन कौन सा होता है? आ, बड़ी, छोटाऊ, ए, ऐ, ओ, औ। इसके लिए देखिए दीर्घ स्वर के लिए जो चिन्ह का प्रयोग करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ यस के आकार का होता है, ठीक है, इस प्रकार से होता है, इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। तो ध्यान दीजिए तभी आपको अच्छी प्रकार से सोरठा और रोला समझ में आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब अगले पॉइंट को यहाँ पे देखते हैं। अगला पॉइंट क्या है नोट करके फ्रेंड्स आपको बताएं कि ह्रस्व स्वर की एक मात्रा मानी जाती है। मतलब कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स कि जब यहाँ पे खड़ी पाई रहेगा तो इसका मतलब एक मात्रा होगा। कितने मात्रा होंगे फ्रेंड्स? एक मात्रा जोड़ा जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अब एक मात्रा माना जाता है, इसके अंतर्गत चंद्र बिंदु जब आता है तो उसके लिए भी एक मात्रा इसे खड़ी पाई दिखाते हैं। हलंत आता है तभी भी एक मात्रा माना जाता है, उसे क्या करते हैं? खड़ी पाई दिखाते हैं। यदि संयुक्त अक्षर आ जाते हैं तो उसके लिए भी एक खड़ी पाई दिखाया जाता है। आपको सोरठा और रोला बताते समय फ्रेंड्स इसको ध्यान दीजिएगा, जो पॉइंट बता रहे हैं सोरठा और रोला में आपको ये समझाएंगे, बहुत आसान पूर्वक और ट्रिक के माध्यम से समझाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ पे आता है आपका दीर्घ स्वर। अब फ्रेंड्स दीर्घ स्वर में दो मात्राएं मानी जाती है, कौन कौन सा? विसर्ग आता है तो उसे क्या होता है, रखा जाता है आपको दीर्घ स्वर में। इससे आपका जब विसर्ग रहेगा तो यस के आकार का बनाएंगे और ठीक है अनुस्वर आएगा यानी कि इस प्रकार बिंदी दिया रहेगा तो उसके लिए भी यस का मात्रा ही बनाना है, यस आकार का चिन्ह बनाना है, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला पॉइंट आपका है इसमें यति, ठीक है। छंद के अंग में आता है अगला पॉइंट यति। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि छंद में विराम या ठहराव को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, छंद में जो विराम होता है और ठहराव होता है इसे ही हम यति कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? यति।
अब देखिए फ्रेंड्स, गति क्या होता है कि छंद पढ़ने की लय को गति कहते हैं, यानी छंद किस गति से पढ़ा जा रहा है, किस लय से पढ़ा जा रहा है, उसे ही क्या कहते हैं फ्रेंड्स, गति कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हिंदी के छंदों में गति प्रायः अभ्यास और नाद के नियमों पर ही निर्भर करता है। ठीक है फ्रेंड्स, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले पॉइंट को देखते हैं। यहाँ तुक, अब तुक के बारे में पढ़ते हैं कि तुक क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तुक को देखा जाए कि छंद के चरणों के अंत में वर्णों की जो आवृत्ति होती है फ्रेंड्स, उसे क्या कहते हैं फ्रेंड्स, तुक कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, तुक कहते हैं। इसे ध्यान दीजिएगा ना। अब देखिए फ्रेंड्स, संख्या क्या होता है आपका, यहाँ पे छठवां पॉइंट संख्या आ जाता है। छंद में मात्राओं और वर्णों की जो गिनती होती है उसे क्या कहते हैं, संख्या कहते हैं। ठीक है, जो मात्रा उसमें कितने मात्रा प्रयोग किया गया है या कितने वर्ण प्रयोग किए गए हैं उसे ही क्या कहते हैं, संख्या कहते हैं। ठीक है, अब देखिए अगले पॉइंट को, सातवें पॉइंट को देखते हैं, क्रम। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इस पॉइंट को इसलिए आपको बताया जा रहा है कि आपको रोला और सोरठा पढ़ते समय आपको प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, वहाँ पे प्रत्येक शब्द का अर्थ समझ में आए, इसीलिए इस पॉइंट को आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, अब देखिए क्रम क्या होता है फ्रेंड्स, छंद में जो लघु वर्ण होते हैं और गुरु वर्ण की जो व्यवस्था क्रम को ही क्या कहते हैं फ्रेंड्स, क्रम कहते हैं। यानी लघु वर्ण और गुरु वर्ण की जो एक व्यवस्था होती है उसे क्या कहा जाता है, क्रम कहा जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगला पॉइंट आठवां आता है आपका कि गण कितने होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, तीन वर्णों के समूह को ही क्या कहते हैं फ्रेंड्स, गण कहते हैं। पहले गण के बारे में समझते हैं कि तीन वर्णों का जब समूह आता है तो उसे गण कहते हैं। अब यहाँ गणों की संख्या देखिए फ्रेंड्स, आपके बहुविकल्पीय में प्रश्न में बनता है कि गणों की संख्या कितनी होती है, तो गणी की गणों की जो टोटल संख्या होती है फ्रेंड्स आठ होती है। इसको आप नोट कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो गण है उसकी संख्या को देखते हैं। पहला होता है यगण, दूसरा मगण, तीसरा तगड़, रगड़, जगड़, भगड़, नगड़, सगड़। ये सब क्या होते हैं फ्रेंड्स, गणों की संख्या होती है। अभी देखिए फ्रेंड्स, आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट बताने वाले हैं, ये सभी पॉइंट लिख लीजिए और जहाँ से प्रश्न बन सकते हैं वह पॉइंट आपको बताते चल रहे हैं, उस पॉइंट पर आप इम्पोर्टेंट करते रहिएगा, उसी पॉइंट को आप बार बार पढ़िएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आते हैं छंद के भेद। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे छंद के भेद देखेंगे तो वर्ण और मात्रा के आधार पे छंद के कितने भेद होते हैं, चार। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि वर्ण और मात्रा के आधार पर छंद के कितने भेद हैं फ्रेंड्स, चार भेद हैं। अब देखिए चारों भेदों के नाम को देखते हैं। पहला आता है वर्णिक छंद, दूसरा आता है मात्रिक छंद, तीसरा है उभय छंद और चौथा है मुक्त छंद। अब इन छंदों के बारे में देखते हैं फ्रेंड्स कि कौन सा छंद को क्या कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगला आपका है कि वार्णिक छंद, जिस छंद में वर्णों की संख्या और नियमों का पालन किया जाता है वहाँ पे कौन सा छंद होता है फ्रेंड्स? वार्णिक छंद। मतलब देखिए फ्रेंड्स, जो छंद होता है ना उसमें वर्णों की संख्या के नियमों का पालन किया जाएगा ना, तो वहाँ पे होता है आपका वार्णिक छंद होता है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अगला पॉइंट देखते हैं, मात्रिक छंद क्या होता है। यह छंद मात्रा की गणना पर आधारित होता है, यानी मात्रा की गणना जब करते हैं तो वहाँ पे कौन सा छंद आ जाता है? मात्रिक छंद होता है। उभय छंद का मतलब होता है इसमें तो मात्रा और वर्ण दोनों की समानता एक साथ मानी जाती है फ्रेंड्स, तो वहाँ पे कौन सा होता है? उभय छंद हो जाता है। अब फ्रेंड्स देखिए अगला आपका है मुक्त छंद। देखिए फ्रेंड्स, मुक्त छंद में आता है कि इनमें मात्रा और वर्णों की संख्या निश्चित नहीं होती है, तो इसे क्या मानते हैं फ्रेंड्स? मुक्त छंद मानते हैं। देखिए ये क्या है आपका मुक्त छंद, ठीक है, ये मुक्त है, यहाँ पे जो लिखा है मुक्त छंद, मुक्त छंद लिखा है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, ये तो आपके छंद के कुछ बेसिक कंसेप्ट थे। अब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट आपका चालू होता है, जहाँ से आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल बनते हैं, और साथ में आपको बताएंगे कि आपके 2023 में कौन सा सवाल पूछा गया था और 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में रोला और सोरठा से कैसे प्रश्न बन सकते हैं, साथ में यह भी बताएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है आपका स्टार्ट होता है रोला छंद। अब देखिए फ्रेंड्स, यहीं से एक प्रश्न आपका बन जाता है कि रोला छंद का मात्रिक कैसा है, कैसा छंद है। तो यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो रोला छंद होता है एक सममात्रिक छंद है। कैसा है फ्रेंड्स? सममात्रिक छंद है। अब देखिए फ्रेंड्स, इस परिभाषा को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। जो रोला छंद है उसकी परिभाषा को ध्यान से देखिएगा, क्या है कि रोला एक सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं, ठीक है। इसमें कितने चरण होते हैं फ्रेंड्स? चार। इसको याद रखिएगा कि जो रोला होता है उसमें कितने चरण होते हैं? चार चरण होते हैं। ये आपके 2023 के बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बहुविकल्पी में बना था कि रोला जो होता है या सोरठा जो होता है उसमें कितने चरण होते हैं, तो टोटल कितने चरण होते हैं फ्रेंड्स? चार चरण होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, प्रत्येक चरण में कितनी मात्रा, इसे भी ध्यान दीजिएगा कि प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होना चाहिए, 24 मात्राएं होनी चाहिए तथा 11 और 13 मात्राओं पर यति मतलब विराम होना चाहिए। समझ में आ गया फ्रेंड्स? देखिए एक बार ध्यान से देख लीजिए कि परिभाषा रोला और सोरठा में याद रखना है कि इसमें चार चरण होते हैं, ये एक सममात्रिक छंद है, इसके प्रत्येक चरण में 24 मात्राएं होती है और 11 या 13 मात्राओं के बाद आपका विराम आना चाहिए। समझ में आ गया? ये इसका क्या था परिभाषा। इस परिभाषा से ही आपके बहुविकल्पी प्रश्न बन जाते हैं। अब चलिए फ्रेंड्स इसके उदाहरण का देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिएगा उदाहरण क्या है, पहले उदाहरण को पढ़ते हैं फिर इसके बाद समझाते हैं कि ऊपर दिया क्या है। देखिए यहाँ पे लिखा है कोऊ पापी पंचत्व प्राप्त सुनी जगमग धावत। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो दीर्घ स्वर होगा, दीर्घ स्वर के लिए फ्रेंड्स बताएं सिंबल क्या है, चित्र सिंबल आपका ये यस आकार। इसका मतलब होता है कि दो मात्राएं गिना जाता है। जब इस प्रकार के हो दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर में कितनी मात्रा गिना जाएगा, दो मात्राएं। और इस तरह पाई रहेगा तो उसके लिए कितनी मात्राएं गिनना है आपको, एक मात्रा गिनना है। और इसको गिनने के बाद यदि रोला होगा फ्रेंड्स तो कितनी आना चाहिए टोटल मात्राएं, चौबीस आना चाहिए। तो चलिए इसको गिन के बताते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ओ का मात्रा है, इस तरह करके ओ का मात्रा है तो इसके लिए क्या होगा, दीर्घ स्वर है तो इसके लिए यस बनाएंगे, यस हो गया। और यहाँ ऊ है तो मतलब अ छोटी का मात्रा छिपा, मतलब ये अ है, यहाँ पे अ का मात्रा छिपा है ना, यहाँ पे हो जाएगा इस प्रकार का। और देखिए इस प्रकार से यहाँ ब, ब, आ का मात्रा है तो आ के मात्रा के लिए क्या बनेगा, यस के आकार का बनेगा। और छोटी की मात्रा के लिए क्या बनेगा आपका, खड़ी पाई बनेगा। और देखिए फ्रेंड्स ह है तो इसमें अ मात्रा, हर अक्षर में अ की मात्रा छिपा होता है तो यहाँ पे एक खड़ी मात्रा हो जाएगा। यहाँ पे पंच, पंच पे देखिए यहाँ पे अनुस्वार आ रहा है, इस तरह बिंदी आ रहा है, तो इसके देखिए इस तरह बिंदी है यहाँ पे, तो इसके लिए क्या बनेगा आपका, ये यस आकार का, ये च है तो उसके लिए खड़ी पाई बनेगा, आधा तो। देखिए जब आधा तो रहेगा आधा स रहेगा तो इसको उसमें नहीं कैलकुलेट करते हैं, उसकी मात्राएं नहीं आती आधा स आधा तो के लिए, ठीक है। पूरा पूरा व्यंजक होना चाहिए। देखिए वह है तो वह के लिए खड़ी पाई हो जाएगा, ठीक है। प्राप्त में क्या हो जाएगा, आ का मात्रा है तो यस बन जाएगा। इसी तरह यहाँ पे त है तो खड़ी पाई बन जाएगा। अब यहाँ सुनिए, देखिए छोटा का मात्रा है तो यहाँ पे खड़ी पाई बनेगा और छोटी ई की मात्रा है तो यहाँ पे खड़ी पाई। तो देखिए फ्रेंड्स आपको इसीलिए बता रहे थे, देखो उस पॉइंट को ध्यान से सुनिए तभी आपको ये रोला सोरठा समझ में आएगा। यहाँ पे ज है तो ज में देखिए फ्रेंड्स खड़ी मात्रा एक लगेगी इसलिए कि यहाँ पे अ छिपा है, म है तो अ का मात्रा इसलिए खड़ी पाई, ग है तो अ और खड़ी पाई हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ दीर्घ स्वर है मतलब आ की मात्रा है तो यहाँ पे क्या होगा, यस के आकार का बनेगा। यहाँ पे वह है तो एक मात्रा एक मात्रा। कहने का मतलब फ्रेंड्स बस ये आप ध्यान रखिए कि यदि दीर्घ स्वर है, ठीक है, यदि जहाँ पे दीर्घ स्वर रहेगा तो यस के आकार का बनेगा और यहाँ पे इसके मात्रा को दो कैलकुलेट करेंगे। यदि लघु स्वर है या ह्रस्व स्वर है तो वहाँ पे आपको क्या करना है, वन मतलब एक खड़ी पाई रहेगा जिसमें वन मात्रा कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स समझ में आ गया होगा। चलिए अब इसको गिन के देखते हैं कि चौबीस हो रहा है कि नहीं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ यस का मतलब क्या है, दो ना, यानी इस प्रकार का बना है तो इसका मात्रा कितना कैलकुलेट करना है, दो। तो देखिए दो एक तीन, तीन दो पाँच, पाँच एक छः, छः एक सात, सात दो नौ, नौ एक दस, दस एक ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह एक चौदह, पंद्रह सोलह, सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस। देखिए आपके कितने आ रहे हैं टोटल चौबीस। तो आपको बताए थे प्रत्येक चरण में कितना होना चाहिए फ्रेंड्स, तो चौबीस मात्राएं होनी चाहिए। तो चौबीस मात्रा आ रहा है ना, इसलिए क्या हो जाए, रोला होगा। ठीक है, प्रत्येक चरण में यदि चौबीस मात्राएं होती है तो रोला होता है। अब देखिए फ्रेंड्स इसी प्रकार सबको आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। देखिए क्या है, पूरा पढ़ के सुना देते हैं। कोऊ पापी पंचत्व प्राप्त सुनि जगमग धावत, बनी बनी बावन नीर बढ़त चौचंद मचावत, पै ताकी ताकी लोत त्रिपठगा के टटलावत। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, नौ दो ग्यारह होत तीन पाँच ही बिसरावत। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आपका रोला का उदाहरण। अब देखिए फ्रेंड्स रोला का उदाहरण था, तो आपको एक बार और रिपीट कर देते हैं। यदि दीर्घ स्वर रहेगा, दीर्घ स्वर का मतलब समझ ही रहे हैं आप, बताएं स्टार्टिंग में, दीर्घ स्वर रहेगा तो यहाँ पे यस के आकार का बनेगा, यहाँ पे यस आकार का रहेगा, यहाँ पे दो मात्रा या दो कैलकुलेट करना है। और ह्रस्व स्वर या लघु स्वर रहेगा फ्रेंड्स तो वहाँ पे क्या करना है, एक खड़ी पाई रह दे, देना है आपको, और एक मात्रा यहाँ पे कैलकुलेट होगा। ये आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स इसके लक्षण देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स लक्षण क्या है कि इसमें चार चरण हैं। ठीक है, रोला में कितने चरण है, चार चरण। दूसरा क्या है कि एक सममात्रिक छंद है। क्या है, सममात्रिक छंद है। दूसरा क्या है कि प्रत्येक चरण में कितनी मात्रा है, चौबीस मात्राएं हैं, आपको गिन के भी बताए हैं। और ग्यारह और तेरह मात्रा जब आती है तो उसमें विराम यानी कि यति विराम लगता है, मतलब ठहराव होता है। तो ये इसके लक्षण थे, इसको आप लिख लीजिएगा, इसको याद भी रखना है आपको। वीडियो के लास्ट में बताएंगे आपको फ्रेंड्स कि कैसे कैसे प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में 2024 में आने वाले हैं। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सोरठा को देखते हैं। तो सोरठा फ्रेंड्स क्या है आपका, एक अर्ध सममात्रिक छंद है। कैसा मात्रिक छंद है फ्रेंड्स, अर्ध सममात्रिक छंद है। अब इसकी परिभाषा देखते हैं कि जो दोहा होता है फ्रेंड्स सोरठा का उल्टा होता है, इसको ध्यान दीजिएगा। दोहा क्या होता है, सोरठा का उल्टा होता है। यह एक अर्ध सममात्रिक छंद है। फिर इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि पहले और तीसरे चरण जो होते हैं उसमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं होनी चाहिए। ठीक है, तो पहले और तीसरे चरण में क्या होना चाहिए, ग्यारह ग्यारह मात्रा। दूसरे और चौथे जो चरण होता है उसमें तेरह तेरह मात्राएं होनी होती है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या होता है कि तुक विषम चरणों में हो, होती है तथा सम चरणों के अंत में जगड़ नहीं होता है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बताते हैं, यहाँ पे क्या है आपका सोरठा। तो सोरठा के बारे में देखिए कि ये सोरठा जो होता है दोहे का उल्टा होता है, पहला पॉइंट याद रखिएगा। दूसरा पॉइंट क्या है कि यह अर्धमात्रिक छंद है। दूसरा नंबर पे है कि जो पहला चरण होता है और तीसरा चरण होता है इसमें आपके ग्यारह ग्यारह मात्राएं होनी चाहिए, पहले में और तीसरा में ग्यारह ग्यारह मात्रा।
इसके बाद दूसरा जो चौथा चरण होता है फ्रेंड्स, उसमें आपका तेरह तेरह मात्राएं होनी चाहिए, ठीक है। इसी पॉइंट को बस आपको ध्यान देना है, समझ में आ गया होगा। अब चलिए फ्रेंड्स इसके उदाहरण को देखते हैं और बताते हैं कि देखिए कैसे आप पहचान करेंगे। देखिए नील सरोरु श्याम, यहाँ देखिए बड़ी का मात्रा है ना, तो यहाँ पे यस आकार का बना है, या यल है तो यल में आपका अ का मात्रा छुपा होता है तो यहाँ पे खड़ी पाई हो जाएगा। यहाँ स है मतलब अ का मात्रा इसमें है तो यस, देखिए यहाँ पे क्या है आपका ओ का मात्रा इस तरह बनाया है ना, ओ का मात्रा, तो यहाँ पे ये दीर्घ स्वर है ना, तो इसके लिए यस लगेगा। यहाँ पे देखिए छोटा ओ का मात्रा रा में लगा है तो खड़ी पाई, ह में कोई मात्रा नहीं है तो अ का मात्रा माना जाता है तो ये खड़ी पाई हो जाता है। श्याम में देखिए आधा स है तो उसका कोई मात्रा नहीं लेना आपको। यहाँ पे खड़ी है यानी कि इस तरह खड़ा आ का मात्रा है तो यहाँ पे यस बनेगा, म में कोई मात्रा नहीं है तो मतलब अ की मात्रा है तो यस। अब देखिए फ्रेंड्स इसको गन के गिन के देखते हैं। देखिए यहाँ पे दो कैलकुलेट करेंगे ना, यस जहाँ बनेगा दो रहेगा। देखिए दो एक तीन, तीन एक चार, चार दो छः एक सात आठ नौ दस ग्यारह, टोटल कितनी मात्राएं होगी ग्यारह। अब देखिए फ्रेंड्स, देखिए ये पहला चरण है आपका, ये दूसरा चरण है, ये तीसरा है और ये चौथा है। तो अभी आपको ऊपर बताएं कि जो पहला और तीसरा चरण होगा उसमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं होनी चाहिए। तो देखिए पहले चरण और तीसरा चरण, इसको देखिए कितनी कितनी मात्राएं हैं, ग्यारह ग्यारह। आप इसको एक बार गिन लीजिएगा, देखिए गिन के बता देते हैं पहले और तीसरे को। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, कितनी मात्रा होंगे ग्यारह। अब फ्रेंड्स इसके बाद देखिए दूसरे चरण को गिन के दिखाते हैं कि तेरह मात्राएं हो रही है कि नहीं। देखिए गिनिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, कितनी मात्रा हुई तेरह। यानी कि इसका मतलब हुआ कि जो आपका दूसरा चरण है और चौथा चरण है इसमें आपकी कितनी कितनी मात्राएं होंगी, तेरह तेरह मात्राएं होनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए आपका क्या है, इस उदाहरण को आप याद रखिएगा और जैसे बताएं फ्रेंड्स उसी तरह इसकी मात्रा निकाल के गिन के एक बार देखिएगा कि इतनी इतनी मात्राएं आ रही है कि नहीं, ठीक है। फिर भी यदि आपको डाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपको ज़रूर उसका कंसेप्ट को क्लियर करेंगे। देखिए फ्रेंड्स क्या है, नील सरोरु श्याम तरुण अरुण बारिज बयान करऊ सोमम उर्धाम सदा क्षीर सागर शयन, ठीक है। ये इसके उदाहरण थे। अब लक्षण देखते हैं फ्रेंड्स कि इसके लक्षण क्या हैं। लक्षण है कि पहले और तीसरे चरण में कितनी कितनी मात्राएं होनी चाहिए, ग्यारह ग्यारह फ्रेंड्स। और यही पहचान भी है फ्रेंड्स कि जो पहला चरण होगा और तीसरा नंबर का जो चरण हो इसमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं आती है ना, तो किसका उदाहरण होता है आपका सोरठा का होता है। किसका होता है सोरठा, इसको ध्यान दीजिएगा। फिर इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है आपका दूसरा वाला पॉइंट के दूसरे और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होनी चाहिए। विषम चरणों में तुक होता है, सम चरणों में कितना होता है जगड़ नहीं होता है। जगड़ का मतलब एक खड़ा पा एक यस एक ये, ये जगड़ कहलाता है, ये नहीं होना चाहिए। आप इस दोनों पॉइंट से ही आप पहचान सकते हैं कि सोरठा है या नहीं है।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके रोला और सोरठा, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पहले बता देते हैं कि आपकी जो 2024 जो बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें सिलेबस में आपके सिर्फ दो ही है, रोला है और सोरठा है, रोला और सोरठा। इसी से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में फ्रेंड्स प्रश्न बनते हैं। समझ में आ गया? और प्रश्न कैसे बनते हैं ये भी साथ में आगा लीजिएगा। और यही सिलेबस में इसी से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में बहुविकल्पी, देखिए आपके आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में इस टॉपिक से बहुविकल्पी प्रश्न ही बनेगा 2024 के पेपर में। इससे लॉन्ग क्वेश्चन आने का चांस बहुत कम है। यदि देता है तो रोला और सोरठा ही आपके लॉन्ग क्वेश्चन में दे सकता है, लेकिन आपकी जो सिलेबस है सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका बहुविकल्पी प्रश्न ही बनेगा एक नंबर का, ठीक है। अब फ्रेंड्स चलिए देखते हैं कि आपका बहुविकल्पी प्रश्न है क्या और किस प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में छंद से आते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न। ये जो टॉपिक आपको बहुविकल्पी प्रश्न बता रहे हैं इसी टॉपिक से आपके बोर्ड के एग्जाम में एक नंबर का सवाल पूछ लेगा। तो इस बहुविकल्पी को आप देखिए और इसको एक जगह नोट कर लीजिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे छंद क्या है आपका, पहला प्रश्न है कि छंद को पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए ऑप्शन है गतिया, गति कहते हैं, यति कहते हैं, तुक कहते हैं या गण कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपको बार बार बताए हैं कि जब छंद को पढ़ा जाता है तो उसमें विराम या ठहराव आता है तो उसे क्या कहते हैं, यति कहते हैं। बार बार लिखे भी थे, बता भी रहे थे, इसे क्या कहते हैं, यति। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगला पॉइंट है, आपको बताया भी है कि यहाँ पे गणों की संख्या कितनी है। देखिए यहाँ पे प्रश्न बना है गणों की संख्या, आपको बताया भी है कि ये प्रश्न बनता है। तो फ्रेंड्स देखिए गणों की संख्या कितना बताएं आपको, आठ बताएं। कितने गणों की संख्या होता है, जगड़ मगड़ तगड़ बताए थे ना, वही होता है गण। अब देखिए फ्रेंड्स अगला आपका प्रश्न है तीसरा नंबर का है कि देखिए यहाँ पे चार चरणों में समान मात्राओं वाले छंद को क्या कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स जो चार चरण होते हैं यदि समान मात्राएं हैं तो उसे क्या कहते हैं, सममात्रिक छंद कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब कौन सा होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सममात्रिक छंद। अब चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है सोरठा, ठीक है, सोरठा छंद में कितने चरण होते हैं। ये 2023 के पेपर में बोर्ड के एग्जाम में ये प्रश्न आ चुका है। यदि आप पेपर देखे होंगे प्रीवियस ईयर का तो उसमें यह सवाल एकदम सेम टू सेम इसी प्रकार का पूछा था कि सोरठा छंद में चरणों की संख्या कितनी होती है। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि चाहे सोरठा हो चाहे रोला हो उसमें चरणों की संख्या कितनी होती है, चार होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ये होगा। अब देखिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। पांचवा नंबर का जो सवाल है कि रोला, देखिए यहाँ पे क्या है कि रोला छंद में चरण होते हैं, कितने चरण होते हैं, चार चरण होते हैं। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपका है कि छंद में प्रयुक्त जो अक्षर को क्या कहते हैं, व्यंजन कहेंगे, चरण कहेंगे, मात्रा कहेंगे या वर्ण कहेंगे। देखिए फ्रेंड्स जो छंद में अक्षर प्रयुक्त किए जाते हैं उसे वर्ण कहते हैं। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सातवें नंबर के सवाल को देखते हैं। सातवां नंबर का सवाल है कि छंद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। ये सबसे स्टार्टिंग में ही ये पॉइंट बताते हैं, बताएं आपको कि छंद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है फ्रेंड्स। तो आपको बताएं बंधन। क्या बताएं, पहले ही लिखा है, पहले ही पॉइंट पे ये है कि छंद का शाब्दिक अर्थ बंधन होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स अब समझ में आ रहा होगा किस प्रकार के आपके बोर्ड के एग्जाम में छंद से सवाल बनते रहते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है फ्रेंड्स, छंद शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किसमें मिलता है, यह भी बताएं फ्रेंड्स। तो छंद शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किसमें मिलता है, ऋग्वेद में। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स नौवा है कि छंद के कितने प्रकार होते हैं। ऑप्शन है चार होगा, तीन होगा, पाँच होगा या दो होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न को आप याद रखिएगा कि छंद में टोटल तीन प्रकार होते हैं। छंद के कितने प्रकार होते हैं फ्रेंड्स, छंद के तीन प्रकार होते हैं, इसको आप नोट कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स अगला प्रश्न आपका है कि कोई भी छंद विभक्त रहता है। यहाँ पे आपको बताना है कि कोई भी छंद विभक्त रहता है यति में, चरणों में। अब यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स, ए बी दोनों में या किसी में नहीं। तो इसका देखिए कोई भी छंद विभक्त रहता है तो आपका यति में भी होता है और चरण में। तो इसका सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या सही होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ आपके छंद से जो टॉपिक था उसको आप कंप्लीट कर दिए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स आपके जो प्रश्न बनते हैं ना, सिर्फ आप रोला जो बताएं आपको और सोरठा बताएं उसे ही आप याद रखिएगा, इसलिए कि आपके पेपर में रोला और सोरठा से ही प्रश्न बनते हैं और यही बहुविकल्पी ही बनेगा, ठीक है। आपको प्रश्न भी हल करके बता दिएगा। देखिए इस प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।